हेलो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे chapter third class six fibre to fabric. इस चैप्टर के मुख्य content fibre, yarn and fabric, natural and synthetic fibre, cotton and ginning of cotton, spinning, knitting, weaving and history of clothing material. Fibre and fabric. जैसा कि हमें पता है, कपड़े Fibre के बनाए जाते हैं तथा Fibre दो प्रकार के होते हैं, Natural Fibre तथा synthetic fibre. Natural Fibre यह Cotton, वूलन, सिल्क तथा लिनन के बने होते हैं, जबकि synthetic fibre man made होते हैं और ये रेयॉन, नायलॉन, एक्रेलिक, पॉलिस्टर आदि के बने होते हैं। Cotton Fibre से मुख्य रूप से शर्ट, कुर्ता आदि बनाए जाते हैं तथा इन्हें समर सीजन में पहना जाता है क्योंकि ये स्वेट को एब्जॉर्ब करते हैं तथा हमारी बॉडी को कूलनेस प्रोवाइड कराते हैं। वूलन Fibre, इनका यूज़ शॉल, मफलर तथा स्वेटर बनाने में किया जाता है। ये हमें वार्म रखते हैं और इन्हें विंटर सीजन में पहना जाता है। सिल्क Fibre, यह सिल्की होते हैं, लाइट वेट होते हैं तथा लस्ट्रस होते हैं। इनकी साड़ी व अन्य परिधान बनाए जाते हैं। अतः variety of fabrics cotton, woollen, silk, linen, rayon, nylon, acrylic, polyester आदि होते हैं। yarn, यह Fibre से मिलकर बना होता है। Yarn is a long continuous group of twisted fibre. It is used to make fabric. जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एक कपड़ा छोटे-छोटे yarn से मिलकर बना होता है। yarn को sheep, yak, llama, goat, camel आदि से बनाया जाता है तथा प्लांट बेस्ड yarn Cotton और फ्लैक्स से प्राप्त किया जाता है। Fibre, it is a basic component of yarn. आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एक yarn कई Fibre से मिलकर बना होता है। जब हम yarn को स्प्लिट करते हैं तो इसमें different thin strands of fibre दिखाई देते हैं। अतः Fibre से yarn बनाया जाता है और yarn से fabric बनाए जाते हैं।
सर, मेरी आई साइट ठीक है, पर मैं कभी कभी सुई में धागा नहीं डाल पाता, ऐसा क्यों होता है?
yarn अनेक Fibre से मिलकर बना होता है और अगर yarn लूज है तो यह नीडल में एंटर नहीं हो पाता है, इसलिए yarn अच्छे तरीके से ट्विस्टेड होना चाहिए।
Natural fibre, ये प्लांट्स तथा एनिमल से प्राप्त होते हैं, इसलिए इन्हें Natural Fibre कहा जाता है। Example cotton, jute, silk and wool. Cotton तथा जूट प्लांट Fibre हैं तथा वूल एंड सिल्क फाइबर्स ये एनिमल Fibre हैं। वूल यह प्राप्त की जाती है fleece of sheep, goat, yak, angora goat, camel etcetera से, जबकि सिल्क Fibre प्राप्त किया जाता है सिल्क वॉर्म व अदर कैटरपिलर से। synthetic fibre और मैन मेड फाइबर्स, ये Fibre केमिकल ट्रीटमेंट से बनाए जाते हैं और इसके मुख्य एग्जाम्पल हैं rayon, nylon, acrylic, polyester etcetera. इनमें से रेयॉन वुड पल्प से बनाया जाता है, जबकि नाइलॉन, एक्रिलिक तथा पॉलिस्टर पेट्रोकेमिकल से बनाए जाते हैं। Cotton यह एक Natural Fibre है जिसका use filling of mattress, quilt and pillow में किया जाता है। Cotton की खेती ब्लैक सॉइल में की जाती है तथा वार्म क्लाइमेट में, और इसका उत्पादन मुख्यतया पंजाब, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु में होता है। Cotton का फ्रूट लेमन के साइज का होता है जिसे Cotton बॉल्स कहा जाता है। Cotton बॉल्स जब मैच्योर होती हैं तो यह वाइट फाइबर्स की एक बॉल दिखाई देती है। डायग्राम में आप देख सकते हैं एग्रीकल्चर फील्ड में बहुत सारी Cotton बॉल्स लगी हुई हैं। Ginning of cotton. Ginning, the separation of fibres from cotton seed is called ginning. इसमें फाइबर्स को सीड से अलग किया जाता है तथा इसके साथ-साथ अदर इम्प्योरिटीज जैसे soil, leaves, dust, stone, wooden particles others को भी रिमूव किया जाता है। ginning को बाई हैंड तथा आजकल मशीन द्वारा भी किया जाता है।
सर, पेपर तथा Cotton के कपड़े के जलने की स्मेल एक जैसी क्यों होती है?
पेपर और Cotton दोनों ही पौधों से प्राप्त होते हैं तथा दोनों ही सेल्यूलोज के बने होते हैं, इसलिए इनके जलने पर सेम ऑर्डर आती है। जूट, इसका साइंटिफिक नेम कॉर्कोरस है तथा इसके स्टेम पार्ट से Fibre प्राप्त किया जाता है। इसका कल्टीवेशन रेनी सीजन में किया जाता है तथा इसकी हार्वेस्टिंग फ्लावरिंग स्टेज में की जाती है। हार्वेस्टिंग के बाद इसके स्टेम को पानी में डुबोकर रख दिया जाता है जिससे कि यह गल जाए, अर्थात इसमें रॉटनिंग हो जाए। इसके बाद फाइबर्स को बाई हैंड सेपरेट कर लिया जाता है। Spinning of cotton yarn. The process of making yarn from fibre is called spinning.
इस प्रोसेस में Cotton फाइबर्स को लेते हैं तथा उन्हें ट्विस्ट कर yarn बनाते हैं और यह कार्य टाकली एंड चरखा द्वारा किया जाता है। चरखा महात्मा गांधी जी द्वारा इंडिपेंडेंस मूवमेंट के दौरान ये काफ़ी पॉपुलर था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा Khadi and village industries commission की स्थापना 1956 में की गई थी, जिसका मुख्य उद्देश्य खादी को बढ़ावा देना था। आजकल Spinning मशीन द्वारा किया जाता है। yarn टू fabric, yarn से कपड़े का बनना। इसके दो मुख्य प्रोसेस हैं, weaving and knitting. Weaving, the fabric is made up of two sets of yarn arranged together. The process of arranging two sets of yarn together to make a fabric is called weaving. जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, टू स्क्वायर साइज पेपर्स लेते हैं और इन्हें थिन स्ट्रिप में काट लेते हैं। इसके बाद दोनों को अल्टरनेट Weaving करते हैं। Weaving इन हैंडलूम्स और बाई मशीन्स। इसी तरह से two sets of yarn are woven to make a fabric और यह लूम में बनाया जाता है और लूम हैंड ऑपरेटेड होते हैं या फिर पावर ऑपरेटेड। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, एक महिला हैंड ऑपरेटेड हैंडलूम्स में fabric बना रही है। Knitting, Knitting में एक सिंगल yarn लिया जाता है तथा इससे fabric बनाया जाता है, जैसे कि हमारे घरों में महिलाएं स्वेटर बनाती हैं। Knitting is done by hand and also by machines. Paheli's question. Paheli wants to know if you have seen any fabrics that are made of the fibre on the outer covering of coconut. What are these fibres normally used for? अर्थात कोकोनट के बाहर जो Fibre होते हैं इनका क्या यूज होता है? And answer is coconut fibre is used to make carpet, doormats, mattresses, brush, low cost roofing material etcetera. यह एक इम्पोर्टेंट समरी है। इसमें Cotton रोल्स को ginning द्वारा Fibre में कन्वर्ट किया जाता है। इसके बाद Fibre की Spinning की जाती है जिससे yarn बनता है तथा yarn के टू प्रोसेस हैं, Knitting एंड Weaving, जिससे फाइनली fabric बनता है। History of clothing material. आपने टीवी कार्टून चैनल्स में देखा होगा कि एंशिएंट टाइम के पीपल्स बार्क या बड़ी पत्तियों को अपने चारों तरफ लपेटते हैं या कभी-कभी एनिमल्स की स्किन का भी यूज़ किया जाता है। लेकिन ह्यूमन के सिविलाइजेशन के बाद में Fibre का यूज़ किया जाने लगा। इतिहास बताता है कि इजिप्ट में Cotton और फ्लैक्स दोनों का कल्टीवेशन होता था नियर नाइल रिवर और उससे fabric बनाए जाते थे। पहले सिंगल fabric बनाया जाता था तथा स्टिचिंग की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी, जैसा कि लुंगी, धोती, साड़ी इत्यादि। और बड़े आश्चर्य की बात है कि इस तरह के fabric आज भी यूज़ किए जाते हैं। डियर लर्नर्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और share कीजिए। Thank you.